Alok Sharma ji, ये शक्ति प्रदर्शन की ही कोशिश है, कंस्ट्रक्टिव ऑपोजिशन की कम है, शक्ति प्रदर्शन है, क्योंकि 10 साल बाद 99 वाला जो उत्साह congress के भीतर दिख रहा है, क्योंकि अगर ये ना होता तो 14 में आप खड़ा करते, 14 में चुनाव होता स्पीकर पद के लिए, 19 में चुनाव होता, तो ये शक्ति प्रदर्शन ज्यादा है क्या Alok Sharma?
ये मुझे लगता है कि लोकतंत्र में संख्या ही इंपॉर्टेंट होती है और संख्या उनके पास है, इसीलिए वो सरकार बना रहे हैं। दूसरी चीज मैं बात करना चाहूंगा, महेश वर्मा जी ने अभी जिस शब्दावली का इस्तेमाल किया उस पर मुझे घोर आपत्ति है। एक तरफ आप राजनीतिक विश्लेषक कहती हैं, लेकिन फिर राहुल बाबा कह के शब्दावली जिस तरह से इस्तेमाल की गई तो मुझे पता चला ये आरएसएस के संस्कार। खैर, वापस आते हैं।
bjp के नेता भी हैं आलोक जी, पर चलिए खैर, bjp के नेता भी हैं महेश, पर खैर हाँ।
हाँ नहीं, वो तो आरएसएस के होंगे ना, इस तरह की भाषा, इस तरह की अभद्र भाषा वहीं से आ सकती है और कहीं से नहीं आ सकती। अब वापस आते हैं, मैं एक एक चीज का जवाब देता हूँ। इन्होंने कहा साहब दलित प्रेम, मुस्लिम प्रेम, ये प्रेम, वो प्रेम। भाई हमने स्पीकर के लिए जो कैंडिडेट उतारा है वो भी दलित ही है,
चल हो जा शुरू।
केसरिया से मन जोगी हुआ रे, दिल झूमे देखो मतवारा हुआ रे, दिल झूमे देखो मतवारा हुआ रे।
हर पल मनाओ केसरी त्योहार। विमल बोलो जुबां केसरी।
केरला से है और सबसे सीनियर मोस्ट है। लेकिन आपको तो दलितों से एलर्जी है शायद, और मुसलमानों से तो भयंकर एलर्जी है आपको। आपने तो स्पीकर मुस्लिम ही बनाया होगा, एक सांसद पहुंचा नहीं पाते हैं, दूसरों पर सवाल खड़ा कर। वापस आता हूं। अब बात आती है मर्यादा की। सब मर्यादा कि दूसरे इंडिया गठबंधन के लोगों से पूछा गया कि नहीं पूछा गया। हो सकता हमने बात की, क्या बात की वो हम तो डिस्क्लोज नहीं करेंगे, लेकिन क्या bjp के सांसदों ने मोदी जी को अपना नेता चुना था? क्या bjp के सांसद दल की कोई बैठक हुई थी? हमने तो मीडिया में नहीं देखी। लगता तो यह है कि कुछ फाइलें थी और उन फाइलों के दम पर दो पार्टियों को पूरी तरह से गर्दन मरोड़कर अपने साथ किया गया और वो फाइलें मोदी जी के कब्जे में। इसके ऊपर स्पष्टीकरण bjp को देना चाहिए। वापस आते हैं, लाल बहादुर शास्त्री जी देश के बहुत बड़े नेता थे, इसमें कोई दो राय नहीं। जय जवान जय किसान का नारा और एक दिन के व्रत से लेकर तमाम उनकी जो कंट्रीब्यूशन है देश के लिए, वो देश कभी नहीं भूला है। आज भी उनके जो तमाम वंशज हैं वो हमारी पार्टी में ही। तीसरा विषय आया नरसिम्हा राव जी का, कि कभी नहीं देखेंगे आप नरसिम्हा राव जी की बड़ाई करते हुए।
हाँ।
मैं करता हूं News24 पे आज। नरसिम्हा राव जी ने देश की अर्थव्यवस्था को उस समय पर संभाला जिस समय पर bjp समर्थित सरकार ने सोना गिरवी रख के और देश का भट्टा बैठा दिया। उस समय पर नरसिम्हा राव जी ने आकर देश की जो अर्थव्यवस्था थी उसको संभाला। और नरसिम्हा राव जी की वजह से मैं एक अंतिम सेंटेंस कहना चाहूंगा गरिमा जी।
ठीक है आलोक जी, अब लौटते हैं जरा अब लौटते हैं सवाल पर, एक सेकंड। हाँ, कह दीजिए, कह दीजिए।
जो मनमोहन सिंह जी की खोज थी, या मनमोहन सिंह जी वित्त मंत्री के रूप में नरसिम्हा राव जी के ही समय पे रहे, और नरसिम्हा राव जी ने ही फ्रीडम दिया, फ्री हैंड दिया कि भाई आप देश की अर्थव्यवस्था को संभालिए।
हाँ, ठीक है, ठीक है। अब Alok Sharma, मैं आप जिस कन्वेंशन की बड़ा बड़ा अच्छा लगा सुनने में आज आलोक जी, ठीक है, अभी अभी सुनिए Alok Sharma, rahul gandhi ने आज संसद की दहलीज से कन्वेंशन शब्द का इस्तेमाल किया।
मैं समझता हूं कि bjp इस बात को नहीं समझ पाएगी कि नरसिम्हा राव जी की पैर की धूल के बराबर भी अर्थव्यवस्था के बारे में मोदी जी को समझ नहीं। एंटायर पॉलिटिकल साइंस वाला व्यक्ति, मैं अंतिम बात एक सेंटेंस यूज करना चाहूंगा जी, बता
आलोक जी नहीं सुन, आप सुन लीजिए क्योंकि समय मेरे पास 3 मेहमान और है। आलोक जी, कन्वेंशन शब्द का इस्तेमाल किया, बड़ा अच्छा लगा सुनने में जब मैं संसदीय परिपाटी की बात कर रही हूं तो वो पक्ष और विपक्ष सब जनता के नुमाइंदे हैं, लेकिन वो कन्वेंशन आपके शासित राज्यों में, महेश वर्मा ठीक सवाल पूछ रहे हैं भाई, हिमाचल में, कर्नाटका में, इन सारी जगहों पर जहां इंडिया ब्लॉक की सरकारें हैं, यहां तक कि तमिलनाडु में, पश्चिम बंगाल में, ये कन्वेंशन क्यों फॉलो नहीं हुआ?
देखिए उसका एक कारण रहा बहुत, मैं बता दूं आपका सीधा सवाल है गरिमा जी, आपका सीधा सवाल मैं सीधा उत्तर दूंगा।
सारी जगह पर डेप्यूटी स्पीकर डीएमके ने डीएमके का बना दिया, टीएमसी ने टीएमसी का बना दिया, congress ने congress का बना दिया। हाँ, हम्म
उसका कारण है कि जब से मोदी जी की 2014 की सरकार आई है, लगभग 20 राज्यों की सरकारों को डिस्टर्ब किया है, और स्पीकर और गवर्नर ये दो ऐसी पोस्ट है जिनका दुरुपयोग किया गया।
हम्म हम्म
महाराष्ट्र में स्पीकर को सुप्रीम कोर्ट ने क्या टिप्पणियां की है पूरे देश ने देखा है।
हम्म
जब जिस तरह से गवर्नर के पदों का दुरुपयोग होगा कि 7 बजे 7:30 बजे सीएम और मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री की शपथ महाराष्ट्र में दिला दी जाएगी, और अरुणाचल प्रदेश में गवर्नर जो है बैंक्वेट हॉल में विधायक दल की बैठक बुलाकर बहुमत सिद्ध करा देंगे और पूरी की पूरे पार्टियों को शिफ्ट कर दिया जाएगा, तो स्वाभाविक है कि राज्यों में क्योंकि संख्या कम होती है, कहीं 40 भी हैं, कहीं 60 भी हैं, कहीं 90 भी हैं विधायक, और bjp का जिस तरह का चाल चरित्र और चेहरा 10 साल में रहा है, ये कन्वेंशन वहां पर थी।
हम्म हम्म
लेकिन अब कन्वेंशन की इनको परंपरा की परिभाषा भी नहीं पता। ये कह रहे साहब 75 साल से शुरू करो, मैं 75 से ही शुरू कर लेता हूं। हमने तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी जो पूरी तरह से धुर विरोधी congress के थे और कट्टर संघी थे, उनको भी हमने तो कैबिनेट में रखा था, क्या नहीं रखा था?
हम्म। नहीं तो ये भी हुआ ना, ये भी तो हुआ Alok Sharma, हो सकता है bjp आप ही के ट्रैक रिकॉर्ड पर चल रही हो। ये भी तो हुआ कि 77 के बाद जब 80 में, 77 के बाद 77 तक इमरजेंसी चली, 3 साल कोई और सरकार रही, 80 में जब इंदिरा गांधी लौटकर आई तो उन्होंने सारे राज्यों के राज्यपाल बदल दिए, सब जगह के गवर्नर बदल दिए, सब बदला कर दिया गया।
कि bjp जीवन में,
तो ये भी हुआ ना इसी देश में।
देखिए मुझे लगता है SR Bommai versus Union of India case के बाद चीजें बदली हैं। एंटी डिफेक्शन लॉ आने के बाद, राजीव जी के बाद चीजें बदली हैं। उससे पहले के राजनीतिक सिनेरियो में और उससे बाद के राजनीतिक सिनेरियो में फर्क है। आप बताइए यूपीए 1 और यूपीए 2 में कौन सी सरकारें गिराई गई, कहां पर दिक्कत हुई? लेकिन मोदी जी ने ईडी, सीबीआई और इनकम टैक्स का दुरुपयोग करके जिस तरह से सरकारें गिराई, वो पूरे देश ने देखा।
हाँ, और इसलिए आपने अपनी अपनी विधानसभाओं में डेप्यूटी स्पीकर पद अपने पास रख लिया।
एंटी